Hello guys, welcome back to your channel Indian Trading Club. आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं कि अगर मार्केट में इंट्राडे मूव आने वाला है तो वो कैसे हम पता लगा सकते हैं यूजिंग option chain. देखिए, मैं आपको बताने वाला हूं कि किस तरीके से प्रीमियम को अगर आप ऑब्जर्व करेंगे क्लोजली एंड नाइसली तो डेफिनेटली आप लोग पता लगा सकते हैं कि किस डायरेक्शन में एक बड़ा मूव आने वाला है। अब देखिए, ये चीज़ को यूज करने के लिए जो थ्योरी मैं आपको बताने वाला हूं, इसे यूज करने के लिए आपको पेशेंस रखना पड़ेगा, आपको मार्केट को क्लोजली ऑब्जर्व करना पड़ेगा और जब ये कंडीशन अराइव होती है तो आप इसे किस तरीके से प्ले करते हैं ये भी बहुत मैटर करता है। तो सारे पॉइंट्स को वन बाय वन हम कवर करेंगे हमारी वीडियो में। तो बिना किसी देरी के चलिए शुरू करते हैं और जानते हैं इस कॉन्सेप्ट के बारे में। तो देखिए, आप लोग ऑब्जर्व कर सकते हैं चार्ट्स के ऊपर किस तरीके से मार्केट मूव कर रहा होता है। चार्ट्स पे अगर आपको मार्केट दिखेगा तो वो या तो एक अप ट्रेंड में मूव करेगा या फिर एक डाउन ट्रेंड में मूव करता हुआ दिखेगा। इसके अलावा जो सिनेरियोज आपको देखने के लिए मिलते हैं इंट्राडे में वो है कि मार्केट साइडवेज मूव करता है। अब देखिए, मार्केट डेली तो ट्रेंड नहीं दे सकता है, इसलिए मार्केट क्या करता है, एक सर्टेन पीरियड में ट्रेंड देगा, उसके बाद ट्रेंड नहीं देगा। इसका एक एग्जांपल ले लेते हैं। इसका एक एग्जांपल इस तरीके से है कि मार्केट ने मॉर्निंग सेशन में एक अच्छा ट्रेंड दिया एंड बाकी के लेटली सेशन में मार्केट ने साइडवेज बिहेवियर शो किया। मॉर्निंग सेशन का मतलब क्या है? मॉर्निंग सेशन का मतलब है 9:15 से लेके 12 तक ये आपका मॉर्निंग सेशन निकल के आ जाता है। तो इस दौरान तो मार्केट ने एक अच्छा मूव दिया, इसके बाद मार्केट साइडवेज हो गया। कई बार इसके अपोजिट भी आपको मूव देखने के लिए मिलेगा कि मार्केट नीचे आया फिर साइडवेज हो गया। कभी-कभी आपको इसका ब्रेकआउट देखने के लिए मिलता है एंड ये सारी चीजें प्रोबेबिलिटी चलती रहती है मार्केट्स में। अब बात ये निकल के आती है कि option chain का कैसे यूज किया जाए to identify a big movement, specially अगर आपको ट्रैप समझना है, अगर आपको ट्रैप समझना है, अगर आपको ट्रैप ट्रेडिंग करनी है तो उसमें बहुत ही ज्यादा हेल्पफुल आपके होने वाला है। तो इस कॉन्सेप्ट में आगे बढ़ते हुए हम लोग देखते हैं कि नंबर वन पॉइंट, मार्केट में आपको प्रीमियम्स रीड करने आने चाहिए। देखिए, अगर आप लोग डेरिवेटिव्स में ट्रेड कर रहे हैं और आप प्रीमियम से ध्यान नहीं दे रहे हैं तो डेफिनेटली आप बहुत बड़ी मिस्टेक कर रहे हैं। आपको हमेशा कॉल और पुट के प्रीमियम्स को रीड करते रहना है और यहीं से हमारी आज की स्ट्रेटजी निकल के आती है। देखिए, अगर आपने कॉल ऑप्शन रीड करना है और पुट ऑप्शन रीड करना है तो आपको हमेशा एक चीज देखनी है कि सेम डिस्टेंस पर, अज्यूम कर लेता हूं बैंक निफ्टी 50,000 पे चल रहा है, तो 50,000 से 200 पॉइंट ऊपर का call option out of the money और 50,000 नीचे का put option out of the money किस रेट पे चल रहा है ये आपको समझना पड़ेगा। देखिए, अगर मार्केट 50,000 पे चल रहा है बैंक निफ्टी का, तो जो 50,200 की कॉल ऑप्शन है वो definitely out of the money है। इसके अलावा, इसके अलावा 49,800 की जो पुट ऑप्शन है वो भी डेफिनेटली क्या है, आउट ऑफ द मनी है। रीजन बीइंग क्योंकि मार्केट अगर एक्सपायर करेगा तो दोनों ही चीजों में कोई भी इंट्रिंसिक वैल्यू हमें देखने के लिए नहीं मिलेगी। अब जो स्ट्राइक आपको आउट ऑफ द मनी देखने के लिए मिल रही है, उस स्ट्राइक पर अगर आपके पास प्रीमियम में कुछ इंबैलेंस देखने के लिए मिल रहा है, वहां आपको देखने वाले पॉइंट है, वहां आपको नोटिस करना पड़ेगा कि ऐसा क्यों हो रहा है। जनरली क्या होता है, अगर मार्केट ऊपर की डायरेक्शन में एक अच्छा मूव देने वाला है तो उससे पहले मार्केट क्या करेगा, जो कॉल के प्रीमियम्स है आउट ऑफ द मनी के option chain में वो बढ़ जाते हैं। अज्यूम मैं कर लेता हूं कि 200 पॉइंट का आउट ऑफ द मनी अगर मार्केट को ऊपर की तरफ फटना है, वो इस कॉल ऑप्शन को प्राइस करेगा करीब करीब चालीस रुपए पे।
ये एक एग्जांपल मैं आपको बता रहा हूँ, टाइम बहुत ज्यादा मैटर कर जाता है कि मॉर्निंग सेशन में हो रहा है या फिर उसके बाद सेशन में हो रहा है, because of the theta decay, इसके बारे में हम अलग से बात करेंगे। But at the very same time अगर पुट ऑप्शन की बात करके चलें तो यहाँ आपको 40 का जो प्रीमियम है वो देखने के लिए मिलेगा करीब करीब पच्चीस रुपए का या फिर सत्ताईस रुपए का। तो ये जो डिफरेंस आपको देखने के लिए मिल रहा है 15 पॉइंट का या फिर मैं बात करूं 13 पॉइंट का, ये जो एक्स्ट्रा प्रीमियम कॉल साइड में बैठा हुआ है वो आपको एक इंडिकेशन दे रहा है कि मार्केट में भी एक ऊपर की डायरेक्शन में स्ट्रॉन्ग मूव दे। एंड क्यों ये मूव देगा? ये मूव इसलिए देने वाला है क्योंकि मार्केट कहीं ना कहीं जो हैवी प्रीमियम है उसकी तरफ जाता है। Market tries to always move in the direction of in the direction of most weightage, जहां पर ज्यादा से ज्यादा लोग कॉल राइटिंग करके बैठे हैं या फिर पुट राइटिंग करके बैठे हैं, वहां मार्केट के जाने की प्रोबेबिलिटी बहुत हाई होती है। इसी चीज को यूज करते हुए आज हम लोग ये सारा डिस्कशन कर रहे हैं। तो देखिए, आपको जो भी जजमेंट लेना है वो जजमेंट लेना है प्योर मैथमेटिकल तरीके से कि मार्केट में जो ऑप्शन प्राइस इसके लिए मिल रहे हैं उसकी इंट्रिंसिक वैल्यू क्या है और उसकी टाइम वैल्यू क्या है। अब क्योंकि हम लोग यहाँ पे out of the money options की बात कर रहे हैं तो उनकी इंट्रिंसिक वैल्यू तो जीरो निकल के आती है, तो जो टाइम वैल्यू है उनकी उसी में आपको फ्लक्चुएशन देखने के लिए मिलता है। प्लस एक और चीज आपको समझनी पड़ेगी, अगर कॉल महंगे हैं पुट से तो डेफिनेटली जो आईवी का इंपैक्ट है वो डेफिनेटली आपको कॉल में ज्यादा देखने के लिए मिल रहा है। कहने का मतलब अगर आईवी इंक्रीज हो रहा है तो कॉल के प्रीमियम ज्यादा बढ़ा रहे हैं इन कंपैरिजन विद पुट के प्रीमियम। तो आईवी शॉर्ट जो लोग करते हैं, जो वॉल शॉर्ट करके चलते हैं, वो लोग यहाँ पे बुरी तरीके से ट्रैप होते हैं एंड उनके स्टॉप लॉसेस कटते हैं। एंड जो लोग वॉल शॉर्ट करके चलते हैं, जो लोग आईवीज को शॉर्ट करते हैं, वो बड़ी क्वांटिटीज में काम कर रहे होते हैं। तो उनकी जब बड़ी क्वांटिटीज कटती हैं तो आपको कैस्केडिंग इफेक्ट देखने के लिए मिलता है, मार्केट में एक शानदार अपमूव देखने के लिए मिल जाता है। तो इस तरीके से आपको ओवरऑल ये समझ में आता है कि प्रीमियम्स को देखते हुए आप ये अंदाजा लगा सकते हैं कि एक्सपायरी के दौरान बड़े मूवमेंट्स किस डायरेक्शन में आने वाले हैं। अब इसे हम क्लब कर लेते हैं हमारे ओपन इंटरेस्ट की एनालिसिस से। देखिए, अगर कॉल की प्रीमियम आपको महंगे देखने के लिए मिल रहे हैं, आप ऑप्शन आप क्या करिए, ओआई चार्ट पे चले जाइए और वहां पे जाके देखिए कि ओपन इंटरेस्ट किस स्ट्राइक पे ज्यादा बना बैठा है। अज्यूम कर लेते हैं कि मार्केट पचास हजार पे चल रहा है और हैवी ओपन इंटरेस्ट आपको पचास हजार पांच सौ पे देखने के लिए मिल रहा है कॉल साइड में। अब जो एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी कंडीशन निकल के आती है वो निकल के आती है कि कॉल ऑप्शन यहाँ पे आपको महंगे देखने के लिए मिल रहे हैं, तो चांसेस आर वेरी हाई कि मार्केट एक शार्प मोमेंटम देगा पचास हजार पांच सौ के कॉल ऑप्शन को ट्रैप करने के लिए। तो ये जो मूव आने वाला है इसे आप डेफिनेटली कैप्चर कर सकते हैं अपनी ऑप्शन स्ट्रेटजी से। अब कौन सी आप लोग ऑप्शन स्ट्रेटजीज यूज कर सकते हैं ये भी यहाँ पे जानना बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। देखिए, जनरली जितनी भी एनालिसिस है ये एनालिसिस होती है from the option selling point of view कि आपको अगर ऑप्शन सेल करने हैं और आपको दिख रहा है कि कॉल ऑप्शन महंगे चल रहे हैं तो आप कॉल को छोड़ दीजिए, आप करिए पुट को सेल, क्योंकि चांसेस आर वेरी हाई कि मार्केट का एक बायस बना हुआ है ऊपर डायरेक्शन में जाने के लिए। तो आप पुट ऑप्शन को अगर सेल करना चाहते हैं तो नेकेड तो बिल्कुल नहीं करना है, आप बनाइए क्रेडिट स्प्रेड्स या फिर डेबिट स्प्रेड्स।
अब जिन जिन लोगों को ये नहीं पता कि क्रेडिट स्प्रेड डेबिट स्प्रेड कैसे बनाया जाता है, उनके लिए पे ऑफ चार्ट डेफिनेटली मैं स्क्रीन पे दिखा दूंगा। बट इसके साथ ही साथ में आपको ये भी समझना पड़ेगा कि क्रेडिट एंड डेबिट का जो फिनोमिना है वो इस तरीके से काम करता है कि क्रेडिट में आपकी जो प्रोबेबिलिटी है वो सत्तर परसेंट के आसपास रहती है और डेबिट में आपकी प्रोबेबिलिटी थर्टी थ्री परसेंट के आसपास रहती है। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि डेबिट स्प्रेड में आप नेट ऑप्शन बायर होते हैं और क्रेडिट स्प्रेड में आप नेट ऑप्शन सेलर होते हैं। तो ये कुछ चीजें जो आपको समझ रही है। तो मेरे लिए तो बेस्ट स्ट्रेटजी रहती है इस पूरे फिनोमिना का, जब भी यहाँ पे अकरेंस होता है मार्केट्स में तो मैं क्रेडिट स्प्रेड बना लेता हूं, जिससे कि मार्केट अगर ऊपर गया तो मेरा जो नेट क्रेडिट मैं ले रहा हूं वो जीरो हो जाएगा and I will be profitable in the in the trade. तो इस तरीके से आप लोग इंट्राडे सेगमेंट में आइंदा कभी भी ट्रेड करते हैं तो किसी भी स्ट्रेटजी को आप यूज कर रहे हो, whether it is RSI based, whether it is MACD based या फिर whether it is purely data based, हर चीज में आपको क्या करना है, प्रीमियम्स को रीड करना है। अगर आप प्रीमियम्स की रीडिंग सही तरीके से करते हैं डेफिनेटली आपकी एक्यूरेसी बेहतर हो सकती है। तो इन छोटे-छोटे कॉन्सेप्ट्स को जो मैं आपके लिए वीडियोस में अलग से लेके आता हूं, इन्हें हल्के में नहीं लेना है। इन सारे कॉन्सेप्ट्स को जब आप अलाइन करते हैं, मिक्स करते हैं, तब जाके आपकी एक अच्छी स्ट्रेटजी बनती है और उस स्ट्रेटजी में आप एक प्रोफेशनल ट्रेडिंग की तरह काम कर रहे होते हैं। अब देखिए कुछ और पॉइंट्स को भी यहाँ पे हम लोग नोट कर लेते हैं कि एग्जैक्टली इसमें करना क्या है। नंबर वन, आपको क्या करना है, option chain खोलना है और option chain में देखना है कि प्रीमियम का इंबैलेंस किस तरफ चल रहा है। अब या तो प्रीमियम आपको बढ़े हुए दिखेंगे किसी एक साइड के या फिर नहीं दिखेंगे। जिस डायरेक्शन में नहीं, अगर किसी कंडीशन में नहीं दिखते वहां आपको कुछ नहीं करना है। अगर आपको बढ़े हुए दिखते हैं किसी एक डायरेक्शन में तो आप लोग क्या करेंगे, उसके अपोजिट ट्रेड बनाने की कोशिश करेंगे। नंबर टू ये हो गया। नंबर थ्री, जब आप ट्रेड बनाएंगे तो आपको रेजिस्टेंस एंड सपोर्ट लेवल्स भी देखते हुए चलने हैं। अब आपकी एक्सपेक्टेशन ये है कि जिस भी डायरेक्शन में प्रीमियम बढ़ रहे हैं उस डायरेक्शन का सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस वीक रहेगा। अज्यूम कर लेते हैं कॉल ऑप्शन अगर आपको बढ़े हुए दिख रहे हैं तो जो रेजिस्टेंस मार्केट ने बना रखा है वो वीक हो जाता है और जो सपोर्ट मार्केट ने बना रखे हैं वो स्ट्रांग हो जाते हैं। तो ये कुछ चीजें आप यहाँ पे नोट कर सकते हैं। अब सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस को यूज करते हुए आप लोग ऑप्शन राइटिंग कर सकते हैं। इसके अलावा आप लोग क्या कर सकते हैं, इसके अलावा आप लोग सिंपली मार्केट में जब भी ऐसी कोई स्ट्रेटजी बन रही हो तो आप लोग यहाँ पे वीवैप का यूज कर सकते हैं कि वीवैप आपको ओवरऑल ट्रेंड क्या दिखा रहा है। अगर आपको कॉल ऑप्शन बढ़ते हुए दिख रहे हैं और प्राइस वीवैप के नीचे चल रहा है किसी भी एक इंडेक्स का, तो डेफिनेटली आप लोग यहाँ पे वैल्यू आइडेंटिफाई कर रहे हैं कि मार्केट एंड होते होते मे बी रिवर्स कर जाए and that's why you can trade below the VWAP as well. तो इस तरीके के मॉडिफिकेशन आप लोग डेफिनेटली अपनी स्ट्रेटजीज में कर सकते हैं। I hope आपको ये कंटेंट पसंद आया होगा, एक इंफॉर्मेटिव सेशन आपको लगा होगा। अगर आपके पास डीमैट अकाउंट नहीं है तो पिन कमेंट में आपको उसका लिंक मिल जाता है। Do open a demat account as well as start trading and investing in a nice manner. अब देखिए आज की वीडियो में तो हम इतना ही रखते हैं। जाने से पहले आपको कमेंट करना है कि आपको क्या पसंद आया, क्या आपको समझ नहीं आया, हम उसके ऊपर भी काम करेंगे। इसके अलावा लाइक करना तो आपको भी भूलते ही नहीं है, एंड अगर आप भूल रहे हैं तो please subscribe to our videos as well as like our videos. तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।